Hello everyone, welcome to UP online coaching. UP online coaching के इस चैनल पर पर्यावरण यूपी टेट सी टेट का मैं सीरीज चला रहा हूं। उसी अनुक्रम में आज का यह चौथा वीडियो है। 75 क्वेश्चन पिछले तीन वीडियो में हमने कवर कर लिया है। पिछले वीडियो का जो आखिरी क्वेश्चन था दोस्तों, वह यही था, पारिस्थितिकी तंत्र के लिए क्या सही नहीं है। तो पारिस्थितिकी तंत्र एक बंद तंत्र नहीं है, इसलिए रिपीट कर रहा हूं। कुछ चीज़ें और बतलाना चाहता हूं। पारिस्थितिकी तंत्र के लिए क्या सही नहीं है, यह एक बंद तंत्र नहीं है। आपको यह भी समझना आवश्यक है कि खुला तंत्र, बंद बंद तंत्र या तंत्र क्या होता है। पहले हम तंत्र को समझें। तंत्र की इंग्लिश होती है सिस्टम और सिस्टम की हिंदी होती है तंत्र। तो तंत्र की परिभाषा जानिए, कोई भी क्षेत्र जिस पर आप स्टडी कर रहे हैं वह तंत्र कहलाता है। कोई भी क्षेत्र जिस पर आप स्टडी कर रहे हो वह आपके लिए एक प्रकार का तंत्र कहलाता है। और तंत्र दोस्तों मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है। एक होता है ओपन सिस्टम, जिसे खुला क्षेत्र कहते हैं। दूसरा होता है बंद सिस्टम, जिसे हम क्लोज्ड सिस्टम बोलते हैं या बंद तंत्र। और तीसरा होता है आइसोलेटेड सिस्टम, पृथक तंत्र। तो खुला तंत्र, बंद तंत्र, आइसोलेटेड सिस्टम में अंतर क्या होता है, डिफरेंस क्या होता है, यह इसलिए जानना आवश्यक है क्योंकि पारिस्थितिकी तंत्र एक बंद तंत्र नहीं है, यह एक खुला तंत्र है। तो खुला तंत्र और बंद तंत्र में अंतर तो आपको स्पष्ट ही होना चाहिए। तो मैं आपको बताता हूं तंत्र क्या होता है। कोई भी ऐसा क्षेत्र जिस पर आप स्टडी कर रहे हो उसे आप एक तंत्र कंसीडर कर सकते हो। खुला तंत्र अब क्या होता है, तंत्र की सीमा से, जो भी सिस्टम की मान लीजिए सीमा है, उस सीमा से मास और एनर्जी का अगर आदान प्रदान, मतलब उस सीमा के बाहर मास और एनर्जी जा सकता है और उस सीमा के अंदर मास एंड एनर्जी आ सकती है, यानी द्रव्यमान और ऊर्जा का आदान प्रदान हो सकता है, तो ऐसे तंत्र को हम खुला तंत्र कहते हैं। और चूंकि पारिस्थितिकी तंत्र एक प्रकार का खुला तंत्र है, क्यों? क्योंकि पारिस्थितिकी तंत्र से एनर्जी और मास का आदान प्रदान होता है। बंद तंत्र क्या होता है, इसमें ऊर्जा का आदान प्रदान तो हो सकता है लेकिन मास का आदान प्रदान नहीं होता है। ऐसे सिस्टम को बंद तंत्र कहते हैं। तीसरा तंत्र होता है दोस्तों आइसोलेटेड सिस्टम। तो आइसोलेटेड सिस्टम मीन्स पृथक तंत्र, अलग तंत्र। आइसोलेटेड सिस्टम किसे कहते हैं? Neither energy nor mass can transfer the boundary of the system. न तो एनर्जी और न तो मास कोई भी सिस्टम की बाउंड्री को क्रॉस नहीं कर सकता है। ऐसे तंत्र को आइसोलेटेड सिस्टम कर बोलते हैं। अब बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न पर और इस सीरीज के क्वेश्चन नंबर 76 पर। कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र क्या है? मतलब निम्नलिखित विकल्पों में से कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो विकल्प सही है पहला दोस्तों, धान का खेत जो है एक प्रकार का कृषि मतलब कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है, अर्थात आर्टिफिशियल इकोसिस्टम है।
अब बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या है? द्वितीयक उत्पादक कौन सा है? आपको पता है कि पारिस्थितिकी तंत्र में एक उपभोक्ता होता है और दूसरा उत्पादक होता है, यानी एक उत्पादक होता है और एक उपभोक्ता होता है। अब उत्पादक तो आप जानते होंगे कि उत्पादक एक ही होता है। उपभोक्ता में आपने पढ़ा होगा कि प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता। लेकिन मैं आपको बतलाता हूं कि प्राथमिक उत्पादक भी होते हैं, द्वितीयक उत्पादक भी होते हैं। कहने का मतलब जो प्राथमिक उपभोक्ता होगा वह द्वितीयक उत्पादक भी होगा। कैसे, अभी हम समझते हैं। पहले विकल्प पे आते हैं। निम्नलिखित में से द्वितीयक उत्पादक क्या है? अगर प्रश्न होता कि निम्नलिखित में से प्राथमिक उपभोक्ता कौन सा है, क्योंकि द्वितीयक उत्पादक को प्राथमिक उपभोक्ता भी बोलते हैं, तो प्राथमिक उपभोक्ता या द्वितीयक उत्पादक कौन सा है? तो इनमें से दोस्तों टिड्डा, टिड्डा जो है यह द्वितीयक उत्पादक है या प्राथमिक उपभोक्ता है। कैसे, अभी जब समय आएगा तो आपको हम बतलाएंगे। हरे पौधे या घास बोल सकते हैं उत्पादक होता है। मांसाहारी जीव द्वितीयक उपभोक्ता या तृतीयक उत्पादक होते हैं। अभी इसको हम क्लियर कर देंगे आपको, ठीक है, यहीं क्लियर कर देते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप देखिए, घास है, घास है, घास को खाएगा टिड्डा, टिड्डा अगर घास को टिड्डा खाएगा और टिड्डे को फिर मेढक खाएगा, मान लो आप टिड्डे को मेढक खाएगा और मेढक को सर्प खाएगा, घास को टिड्डा खाएगा, टिड्डे को मेढक खाएगा, मेढक को दोस्तों सर्प खाएगा। तो घास तो उत्पादक है, टिड्डा प्राथमिक उपभोक्ता हो गया, मेढक द्वितीयक उपभोक्ता हो गया, सर्प तृतीयक उपभोक्ता हो गया। इस श्रेणी में घास, टिड्डा, मेढक, सर्प, आई रिपीट, घास, टिड्डा, मेढक, सर्प में घास उत्पादक हो गया, टिड्डा प्राथमिक उपभोक्ता हो गया। लेकिन दोस्तों जब टिड्डे को मेढक खाएगा, मेढक द्वितीयक उपभोक्ता है, बिल्कुल सही है, लेकिन जब मेढक टिड्डे को खाएगा तो मेढक के लिए टिड्डा उत्पादक का काम करेगा, लेकिन टिड्डा प्राथमिक उत्पादक तो है नहीं, क्योंकि केवल घास और हरे पेड़ पौधे ही प्राथमिक उत्पादक होते हैं। प्राथमिक उत्पादक ऐसे उत्पादक होते हैं जो स्वपोषी होते हैं, मीन्स अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, भोजन के लिए दूसरे पर निर्भर नहीं करते हैं। लेकिन टिड्डा वहां पर दोस्तों द्वितीयक उत्पादक हो जाएगा, टिड्डा वहां पर द्वितीयक उत्पादक हो जाएगा, मेढक के लिए द्वितीयक उत्पादक हो जाएगा। अगर मेढक डायरेक्ट घास को खाता तो वह प्राथमिक उत्पादक को खा रहा है, लेकिन चूंकि घास को टिड्डा खा रहा है और टिड्डे को मेढक खा रहा है, तो मेढक प्राथमिक उपभोक्ता को खा रहा है, या कह सकते हैं मेढक द्वितीयक उत्पादक को खा रहा है, द्वितीयक उत्पादक को खा रहा है। इसी प्रकार से मेढक तृतीयक उत्पादक हो जाएगा, सर्प अंतिम उत्पादक हो जाएगा। ऐसे आप श्रेणी को आगे बढ़ा सकते हो। I think आपको क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न पर। प्राकृतिक मेहतर, मेहतर मीन्स होता है सफाई कर्मी, किसे कहा जाता है? तो दोस्तों प्राकृतिक मेहतर अपघटनकर्ता को कहा जाता है। पहले ये समझते हैं, आपको पता है खाद्य श्रृंखला में मुख्य रूप से तीन स्तर होते हैं, एक उपभोक्ता होता है, दूसरा उत्पादक होता है, तीसरा अपघटनकर्ता होता है। अब उपभोक्ता कई होते हैं, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक। उत्पादक आपने एक ही पढ़ा होगा, केवल वही उत्पादक या प्राथमिक उत्पादक बोलते होंगे, लेकिन मैं आपको बतला रहा हूं प्राथमिक उत्पादक भी होते हैं, द्वितीयक उत्पादक भी होते हैं, तृतीयक उत्पादक भी होते हैं, बस नाम चेंज हो सकता है। जैसे प्राथमिक उत्पादक घास हो गया तो द्वितीयक उत्पादक टिड्डा हो गया, तृतीयक उत्पादक मेढक हो गया, इस प्रकार से। अब अपघटनकर्ता में कौन-कौन आता है, अब मैं आपको कुछ नाम नोट करवा रहा हूं, उस नाम को आप कॉपी और पेन लेकर के नोट कर लीजिए। कवक, कवक, कवक मीन्स फंजाई, फंजाई अपघटनकर्ता होता है। जीवाणु, जीवाणु भी अपघटनकर्ता होता है। चींटी, चींटी भी अपघटनकर्ता होता है। तो कवक, जीवाणु, चींटी और फफूंद भी अपघटनकर्ता होता है। केचुआ, एक नाम केचुआ भी याद कर लीजिए, केचुआ भी अपघटनकर्ता की श्रेणी में आएगा। प्रोटोजोआ भी अपघटनकर्ता की श्रेणी में आएगा और गोल कृमि, गोल कृमि भी अपघटनकर्ता के की श्रेणी में आएगा। I repeat, कवक, जीवाणु, चींटी, केचुआ, प्रोटोजोआ, गोल कृमि, फफूंद, ये सब अपघटनकर्ता कहलाते हैं। ये अंतिम में जो सड़े गले पदार्थ होते हैं या उपभोक्ता को ये जो आखिरी स्तर पर खाते हैं उसी को हम अपघटनकर्ता कहते हैं और ये अपघटन कर देते हैं उनका, इसीलिए इनको प्रकृति का मेहतर कहा जाता है। प्रकृति का मेहतर मीन्स प्रकृति को साफ करने वाले होते हैं, सफाई कर्मी होते हैं। एक प्रश्न और आता है दोस्तों, निम्न में से कौन सा जैवमंडल का अजैविक घटक नहीं है? तो कवक की चर्चा यहां पर हुई, इसलिए मैं बतला दे रहा हूं, कवक अजैविक घटक नहीं है बल्कि जैविक घटक है। प्रोटीन हुआ, मृदा, फास्फोरस, ये सब जैविक घटक है, लेकिन कवक अजैविक घटक है। प्रोटीन, मृदा, फास्फोरस, ये सब जैविक अजैविक घटक है। प्रोटीन, मृदा, फास्फोरस और कवक जैविक घटक है। लेकिन प्रश्न अगर ऐसा है, निम्न में से कौन सा जैवमंडल का अजैविक घटक नहीं है, तो कवक अजैविक नहीं जैविक घटक है दोस्तों। कवक अजैविक नहीं जैविक घटक है। अगर मुझसे कोई त्रुटि हुई होगी जस्ट स्लिप ऑफ टंग के कारण, उसे आप सुधार लीजिएगा। राइट यही है, कवक जैविक घटक है, प्रोटीन, मृदा, फास्फोरस अजैविक घटक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि 10% का नियम किसने दिया था, तो विकल्प सही है इसका पहला, लिंडेमान ने दिया था। 10% का नियम लिंडेमान ने दिया था। 10% का नियम क्या है, जैसे मैं एक मनुष्य हूं, मैं आलू को खाऊं और मुझे कोई शेर खा जाए, तो आलू से जितनी एनर्जी मैंने कंज्यूम की है, आलू से जितनी एनर्जी मैंने कंज्यूम की है, मान लीजिए उसको हम 100% मान लें, तो अगर शेर हमें जब खाएगा, सिंह जब मुझे खाएगा, तो सिंह के अंदर क्या होगा दोस्तों, सिंह के पास केवल 10% एनर्जी ही ट्रांसफर होगी, 90% मेरे द्वारा मेटाबॉलिज्म में यूज कर ली जाएंगी। I think clear. 10% मतलब जितना भी आप खाद्य पदार्थ लेते हो, जितनी भी एनर्जी लेते हो, अगर आप वही एनर्जी दूसरे में ट्रांसफर करना चाहो या आपको खा करके कोई दूसरा आपकी एनर्जी लेना चाहे तो वो 10% ही ले सकता है जितना आपने गेन किया है उसका। इसी को 10% नियम कहते हैं और इसको दिया था लिंडेमान ने। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। परितंत्र में मानव क्या है? परितंत्र में यानी इकोसिस्टम में अगर मानव को रखा जाए, इकोसिस्टम की खाद्य श्रृंखला को परितंत्र बोलते हैं, उसमें मानव क्या है? सर्वाहारी है, मांसाहारी है, शाकाहारी है या अपघटक है? तो मैं आपको बताऊं, मानव जो होता है वो सर्वाहारी होता है, ये सबको पता होगा। लेकिन अगर विकल्प में सर्वाहारी ना हो तो, तो मानव प्राथमिक उपभोक्ता भी होता है और द्वितीयक उपभोक्ता भी होता है। कैसे? अगर मानव सीधे हरी सब्जी को खा रहा है तो प्राथमिक उपभोक्ता कहलाएगा। अगर मानव मांस मछली खा रहा है, क्योंकि मांस और मछलियां हरे पौधों को खा रहे हैं तो हरे पौधे उत्पादक हो गए, मांस मछलियां प्राथमिक उपभोक्ता हो गए, तो उस, उस कंडीशन में मनुष्य द्वितीयक उपभोक्ता हो जाएगा। तो मनुष्य प्राथमिक उपभोक्ता भी होता है दोस्तों और द्वितीयक उपभोक्ता भी होता है, या, क-, या अगर विकल्प में सर्वाहारी है तो सर्वाहारी भी सही है। डीडीटी का पूर्ण रूप क्या है? डीडीटी का पूर्ण रूप है दोस्तों, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, dichloro diphenyl trichloroethane. I repeat, dichloro diphenyl trichloroethane. अब यह डीडीटी है क्या? यह एक प्रकार का नॉन बायोडिग्रेडेबल कीटनाशक होता है दोस्तों। अब नॉन बायोडिग्रेडेबल क्या होता है? बायोडिग्रेडेबल मीन्स ऐसा डिकम्पोजिशन जो बायोलॉजिकली हो सके, मीन्स उसको बायोलॉजिकली डिकम्पोज किया जा सके जैविक क्रियाओं के द्वारा। जैविक मीन्स जहां पे जीवन का उपयोग हो, यानी जीव किसी काम को करे, सजीव किसी काम को करे। नॉन बायोडिग्रेडेबल मीन्स ऐसा कीटनाशक जो कि बायोलॉजिकली डिग्रे डिकम्पोज नहीं हो सकता है। डिकम्पोज मीन्स पचाया नहीं जा सकता है। मीन्स एक बार खाद्य श्रृंखला में अगर यह डीडीटी प्रवेश कर गया तो प्रत्येक स्तर पर निरंतर बढ़ता रहता है। इस घटना को जैविक आवर्धन कहते हैं। इस घटना को जैविक आवर्धन कहते हैं। आवर्धन आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, आवर्धन क्षमता, लेंस की आवर्धन क्षमता। तो जैविक आवर्धन को इंग्लिश में बोल सकते हैं बायो मैग्निफिकेशन, और आवर्धन का मतलब ही होता है बढ़ते रहना। तो डीडीटी अगर एक बार खाद्य श्रृंखला में पहुंच गया तो वह निरंतर बढ़ता रहेगा। क्यों? क्योंकि यह नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है, यानी बायोलॉजिकली इसे डिकम्पोज नहीं किया जा सकता है। और यह कीटनाशक होता है, कीट, कीटों को तो मार देगा दोस्तों, लेकिन यह नष्ट भी नहीं होगा। इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यही है। अब खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह कैसा होता है? खाद्य श्रृंखला मीन्स जैसे घास को टिड्डा खाता है, टिड्डे को मेढक खाता है, मेढक को सर्प खाता है, ऐसे सो ऑन। तो इसी को हम खाद्य श्रृंखला बोलते हैं। एक दूसरे से कैसे ये कड़ियां जुड़ी हुई हैं। इसमें जो ऊर्जा का प्रवाह होता है दोस्तों, यह एक दिशीय भी होता है, द्विदिशीय भी होता है और बहुदिशीय भी होता है। तो विकल्प सही होगा चौथा, सभी। सभी मतलब सभी दिशाओं में इसका ऊर्जा का प्रवाह हो सकता है। ऊर्जा का प्रवाह दोस्तों सभी दिशाओं में हो सकता है। अब पिरामिड की संकल्पना किसने दी थी? तो इसका विकल्प सही है पहला, चार्ल्स एल्टन ने पिरामिड की संकल्पना दी थी। यह एक सीधा पिरामिड है जो आपकी स्क्रीन पर मैंने बनाया है, और ये दूसरा एक उल्टा पिरामिड है। अब उल्टा पिरामिड और सीधा पिरामिड में अंतर क्या है? यहाँ पर पिरामिड भी दोस्तों तीन प्रकार का बताया गया है। पारिस्थितिकी के दृष्टिकोण से पिरामिड तीन प्रकार के बतलाए गए हैं। एक होता है जीव भार का पिरामिड, एक होता है जीव संख्या का पिरामिड, एक होता है ऊर्जा का पिरामिड। जीव भार का पिरामिड, जीव संख्या का पिरामिड, ऊर्जा का पिरामिड। नाम से ही स्पष्ट है, ऊर्जा का मतलब जो जीव है उनके अंदर जो ऊर्जा है, जीव भार का मतलब जो जीव है उनका वेट कितना है, जीव संख्या का मतलब जो जीव है उनकी संख्या कितनी है, उनकी संख्या कितनी है। तो इसी आधार पर ये पिरामिड की संकल्पना दी थी चार्ल्स एल्टन ने। क्यों दी थी इसकी संकल्पना, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि पेपर आपका ऑब्जेक्टिव होता है। फिर भी अगर आपको इसकी, इसका डिटेल्ड इंफॉर्मेशन चाहिए आप कमेंट में पूछिएगा, कमेंट में जरूर मैं आपको बतलाऊंगा। एक चीज और होता है दोस्तों, एक तालाब के को अगर कंसीडर करें तो जैसे पृथ्वी है, पृथ्वी में दो ही, दो ही तत्वों से मूल रूप से मिलकर पृथ्वी बना है, एक जल और एक स्थल, मीन्स एक मिट्टी और एक जल। तो एक जल में पिरामिड बनेगा, एक स्थल में बनेगा। कैसे? जल में कैसे बनेगा? खाद्य श्रृंखला जल में भी चल सकती है, खाद्य श्रृंखला स्थल पे भी चल सकती है। जैसे मैं स्थल पे रहता हूं, मैं अगर आम को खा रहा हूं तो यह स्थल का की खाद्य श्रृंखला है। मछलियां जल में रहती हैं, मछलियां अगर जल के घास को खा रही, खा रही हैं तो ये जल की खाद्य श्रृंखला हो गई। तो इसी आधार पर स्थल का अलग होता है और जल का दोस्तों अलग होता है। तालाब में अगला प्रश्न है, तालाब में जीवभार का पिरामिड कैसा बनता है? तो एक कंसेप्ट याद कर लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण कंसेप्ट है दोस्तों। एक पहला जीव भार का पिरामिड, भार, दूसरा संख्या का पिरामिड, तीसरा ऊर्जा का पिरामिड। अब यहां पर मैं एक चार्ट बनाता हूं। चार्ट में क्या है, यहां पर है दोस्तों जल और यहां पर है स्थल। यह स्थल है और ये जल है। तो भार का पिरामिड स्थल पर कैसे बनता है? सीधा बनता है, सीधा बनता है। अब यहां पर अगर सीधा समझ गए, ऊर्जा का पिरामिड सीधा बनता है दोस्तों, चाहे स्थल पर हो चाहे जल में हो। ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा बनेगा, चाहे स्थल पर चाहे जल में। अब जीव भार का पिरामिड स्थल पर सीधा बनता है तो यह समझ जाइए कि जल में उल्टा बनेगा, जल में उल्टा बनेगा। और अगर भार का पिरामिड स्थल पर सीधा है तो भार का, तो जो जीव संख्या का पिरामिड होगा वह स्थल पर उल्टा होगा। अगर स्थल पर संख्या का पिरामिड उल्टा है तो इसका मतलब जल में वह सीधा होगा। जस्ट आप जान लीजिए डायगोनल डायगोनल है, उल्टा उल्टा सीधा सीधा, उल्टा उल्टा और सीधा सीधा। एक बार फिर से कहिए तो रिपीट कर दे, जीव संख्या का पिरामिड स्थल पर उल्टा बनता है, इसका मतलब जल में सीधा बनेगा। जीव भार का पिरामिड स्थल पर सीधा बनता है, इसका मतलब जल में उल्टा बनेगा। इसका मतलब जल में उल्टा बनेगा, इसका एक रीजन है क्यों यहां पर सीधा तो यहां पर उल्टा। ऊर्जा का पिरामिड सीधा हर जगह बनता है, चाहे जल हो चाहे स्थल हो। अब पिरामिड से स्पष्ट क्या होता है दोस्तों, जैसे ये सीधा पिरामिड है तो इसका मतलब बेस अगर भार का हम बनाएं तो बेस पे बहुत ज़्यादा भार है पक्षियों का, पक्षियों का या फिर जानवरों का, जो भी आप बोल लीजिए। अगर जीव भार का पिरामिड स्थल पर बनाते हैं तो मान लीजिए एक, एक पेड़ है आम का, और आम के पेड़ पर बहुत सारी चिड़िया बैठी हुई हैं, बहुत सारे पक्षी बैठे हुए हैं, तो जाहिर सी बात है इनिशियली उनका भार बहुत ज़्यादा होगा। इनिशियली यानी प्रारंभ में उनका भार बहुत ज़्यादा होगा, तो इसीलिए यह सीधा बनता है, क्योंकि भार को जो भी रहेगा बेस से ही शुरू करेंगे, चाहे इन्वर्टेड पिरामिड हो चाहे सीधा पिरामिड हो। इन्वर्टेड होगा तब भी बेस से ही हम शुरू करेंगे, नीचे से, नीचे से ही शुरू करेंगे। तो अगर पक्षियों की संख्या, अगर हम घास फूस को, पेड़ के पत्तियों को या फलों को यहाँ पर रखें तो फलों की संख्या बहुत ज़्यादा है, उनसे कम जो पक्षी हैं वो वो बैठेंगे उसके ऊपर, पक्षियों को खाने वालों की संख्या और कम होगी। तो ये हो गया दोस्तों संख्या का, इसीलिए सीधा बनता है। अब जल में उल्टा क्यों बन जाता है? जल में उल्टा दोस्तों इसलिए बन जाता है भार का पिरामिड, क्योंकि अगर यहाँ पर जो भारे घास भूस होते हैं, जो प्राथमिक उपभोक्ता है, वो नीचे ये इसका एक, एक पोषण स्तर होता है, प्राथमिक पोषण स्तर, द्वितीयक पोषण स्तर, तृतीयक पोषण स्तर और चतुर्थ पोषण स्तर। प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थ। अब ये कैसे होता है? प्राथमिक उत्पादक का पोषण स्तर वन होता है, प्राथमिक उपभोक्ता का पोषण स्तर टू होता है, द्वितीयक उपभोक्ता का पोषण स्तर थ्री होता है और सर्वाहारी या अंतिम उपभोक्ता का पोषण स्तर चार या उच्च पोषण स्तर होता है। तो पोषण स्तर से नीचे से ऊपर की तरफ इसमें हम बढ़ते हैं दोस्तों पिरामिड में। हो तो होता क्या है, अगर हम जल में इसी पिरामिड को बनाते हैं तो घास वो उसकी संख्या जो होती है जल में वो कम होती है, उनसे ज्यादा संख्या होती है संख्या का। जल में जीव संख्या का पिरामिड में बना रहा हूं, सॉरी भार का, जल में जीव भार का पिरामिड में बना रहा हूं। तो उसके बाद जो मछलियां होंगी उनका भार जो पेड़ पौधे होते हैं पानी में उनसे अधिक होता है। अब मछलियों को खाने वाले जो बड़े जानवर होते हैं उनका भार छोटी मछलियों से भी अधिक होता है। तो जो अधिक वो ज़्यादा स्पेस लेगा पिरामिड में। कंसेप्ट ऐसे ही होता है। अगर आपको कोई कंफ्यूजन रह गया होगा आप पूछिएगा, आपको कमेंट में स्पष्ट कर दिया जाएगा फुल एक्सप्लेनेशन के साथ।
अब एक चीज और नोट कर लीजिए, तृतीयक चरण के, तृतीय चरण के उपभोक्ता को अपमार्जक भी कहते हैं। तृतीयक उपभोक्ता को अपमार्जक भी कहते हैं, अपमार्जक भी कहते हैं किसको? तृतीय चरण के उपभोक्ता को। अपघटनकर्ता का नाम मैंने आपको तीन चार बतलाया था। अपघटनकर्ता जैसे कवक हो गया, जीवाणु हो गया, चींटी, केचुआ, फफूंद, प्रोटोजोआ, गोलकृमि, ये सब नाम मैंने बतलाया था। अपघटनकर्ता को मृतपोषी भी कहते हैं तथा मेहतर भी कहा जाता है। अपघटनकर्ता को मेहतर तो प्रश्न में ही स्पष्ट था, प्रकृति का मेहतर किसे कहते हैं? अपघटनकर्ता को। अपघटनकर्ता को मृतपोषी भी कहते हैं क्योंकि मृत जानवरों या पशुओं या जीवों से अपना पोषण करते हैं ये अपघटनकर्ता, मतलब अपना जीवन यापन चलाते हैं। तो तालाब में जीवभार का पिरामिड कैसा बनता है? उल्टा बनता है। विकल्प सही होगा पहला, तालाब में जीवभार का पिरामिड। तालाब में जीवभार का पिरामिड कैसा बनेगा? तालाब में, तालाब में मतलब जल की बात हो रही है, जीवभार का पिरामिड उल्टा बनेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जैव विविधता का अर्थ क्या है? तो दोस्तों जैव विविधता का अर्थ है एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु। ध्यान दीजिएगा, क्षेत्र एक निर्धारित होना चाहिए, फिक्स होना चाहिए। बात दोनों की हो रही है, पादप की भी हो रही है, जंतु की भी हो रही है, क्योंकि जैव विविधता केवल जंतुओं के लिए नहीं है। जैव मतलब जीवन, और जीवन पादपों में भी है और जंतुओं में भी है, मतलब फ्लोरा में भी है और फना में भी है। इसीलिए बायोलॉजी के अंतर्गत हम दोनों का अध्ययन करते हैं, जूलॉजी और बॉटनी दोनों का अध्ययन करते हैं, फ्लोरा और फना का। The study of flora and fauna is called biology. तो एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु अगर पाए जाते हैं तो उसी को जैव विविधता, मतलब जीवन की विविधता, अलग-अलग प्रकार के जीवन उस निर्धारित क्षेत्र में रहते हैं, इसी को जैव विविधता कहते हैं। अगर एक निर्धारित क्षेत्र में बहुत ज्यादा प्रकार के जीवन, बहुत अलग-अलग प्रकार के जीवन पाए जाएंगे तो वहां की जैव विविधता अधिक होगी। अगर एक निर्धारित क्षेत्र में कम प्रकार, मतलब एक टाइप के या बोल दीजिए दो तीन प्रकार के जीवन ही पाए जाते हैं तो वहां की जैव विविधता कंपेरेटिवली कम होगी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जैव विविधता दिवस मनाया जाता है 22 मई को। पिछले वीडियो में मैंने पूछा था आपसे 22 मई को क्या मनाया जाता है। 22 मार्च को तो आपने देखा था विश्व जल संरक्षण दिवस। 22 मई और 22 अप्रैल के बारे में मैंने पूछा था, किसी ने कमेंट में जवाब नहीं दिया। तो आप जान लीजिए जय, जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है, विश्व जल संरक्षण दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है और 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। ये 22 वाला डेट इंपॉर्टेंट होता है। अब बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न पर। सर्वप्रथम जैविक विविधता शब्द का प्रयोग किसने किया था? दोस्तों सर्वप्रथम जैविक विविधता शब्द का प्रयोग वाल्टर जी रोजेन ने किया था 1985 में। वाल्टर जी रोजेन या रोसेन भी पढ़ते हैं कुछ लोग। एक्चुअली हुआ क्या था, 1968 में रेमंड एफ डैशमैन ने सबसे पहले डाइवर्सिटी शब्द दिया था, लेकिन 1985 में रोजेन ने कहा कि यह डाइवर्सिटी केवल डाइवर्सिटी नहीं है बल्कि बायोडाइवर्सिटी है। डैशमैन ने बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी शब्द दिया था, तो सबसे पहले जैव विविधता शब्द दिया था वाल्टर जी रोजन ने 1985 में। अब जैव विविधता का पिता किसे कहा जाता है? ईओ विल्सन को। क्यों? क्योंकि ईओ विल्सन ने एक्सेप्ट किया था थ्योरी को, मतलब बहुत सारा काम किया था जैव विविधता के क्षेत्र में, इसीलिए इनको जैव विविधता का पिता कहा जाता है। लेकिन 1986 में इन्होंने एक्सेप्ट किया था रो, रोजन की, वाल्टर जी रोजन के थ्योरी को भी। 1985 में तो उन्होंने अपनी थ्योरी दी थी और शब्द भी दिया था जैविक विविधता या जैव विविधता, और 1986 में ईओ विल्सन ने ने एक्सेप्ट किया था रोजन की थ्योरी को। यह भी ध्यान रखिएगा। विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कहां पर पाई जाती है? तो विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है, जिसका नाम है ग्रेट बैरियर रीफ। सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति जो विश्व की है उसका नाम है ग्रेट बैरियर रीफ, ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। अगले प्रश्न पर, किस भौगोलिक क्षेत्र को जैव विविधता का भंडार कहा जाता है? तो किस भौगोलिक क्षेत्र को दोस्तों जैव विविधता का भंडार, मतलब जैव विविधता बहुत ज्यादा पाई जाती है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में। उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में इसका मतलब विभिन्न प्रकार के जानवर उस निश्चित क्षेत्र में बहुत ज्यादा पाए जाते हैं। ये नहीं कि एक टाइप के जानवर बहुत ज्यादा हों, विभिन्न प्रकार के जानवरों की भिन्नता ज्यादा है, उसे बायोडायवर्सिटी कहते हैं। क्योंकि सर, सर्वाधिक जैव विविधता उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में ही पाई जाती है। आपको पता ही होगा जहां पे वर्षा और उष्मा रहेगी वहां पर अनेक अनेक प्रकार की प्रजातियों का स्वयं उद्भव हो जाता है। जैव विविधता कम होने का प्रमुख कारण कौन सा है? अगला प्रश्न है, जैव विविधता कम होने का प्रमुख कारण कौन सा है? तो जैव विविधता कम होने का प्रमुख कारण दो है दोस्तों, एक होता है आवासीय विनाश, दूसरा है झूम खेती। ये दोनों ही जैविक विविधता के कम होने के कारण है। आवासीय विनाश मतलब एक, एक सर्टेन एरिया है, इस सर्टेन एरिया में हिरण भी रहता है, सांप भी रहते हैं, मनुष्य भी रहते हैं और लोग भी रहते हैं। अगर इनके आवास का विनाश हो गया तो ये यहाँ से हट जाएंगे, तो जैविक विविधता कम हो जाएगी। क्लियर। हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने दिया था? यूनेस्को एक संस्था है जो hot spot, biosphere reserve, national park, wild life sanctuary का को मतलब डिक्लेयर करती है। तो नॉर्मन मायर ने हॉट स्पॉट, जिसे संवेदनशील स्थल कहते हैं या ताप स्थल कहते हैं, का शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था। मतलब ऐसा स्थल जो संवेदनशील है, जहां पर जानवरों को खतरा है, उसी को हॉट स्पॉट घोषित किया जाता है। भारत में हॉट स्पॉट स्थल है निम्नलिखित में से, तो मैं आपको बताऊं भारत में जो भी विकल्प दिया है सभी हॉट स्पॉट स्थल हैं। भारत में चार हॉट स्पॉट स्थल हैं दोस्तों। पहला पूर्वी हिमालय, दूसरा पश्चिमी घाट, तीसरा म्यांमार भारत सीमा एवं सूडालैंड, चौथा अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। ये चार हॉट स्पॉट स्थल हैं भारत में। आई रिपीट, पूरी पूर्वी हिमालय, पश्चिमी घाट, म्यांमार भारत सीमा अंडमान एवं नीपो निकोबार द्वीप समूह। बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न पर। किसी प्रजाति को विलुप्त माना जाता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में न देखी गई हो, कितने वर्षों तक? 50 वर्षों तक। ये कौन डिसाइड करता है? आईयूसीएन। एक संस्था है IUCN, IUCN international union for conservation of nature, international union for conservation of nature. इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1948 में। हिंदी में इसे बोलेंगे प्रकृति संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ, प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ। 1948 में इसकी स्थापना हुई थी आईयूसीएन की। तो विकल्प सही है पहला 50 वर्ष। रेड डाटा बुक संबंधित है आईयूसीएन से। रेड डाटा बुक जारी करता है आईयूसीएन 1963 से। कब से? 1963 से। रेड डाटा बुक जारी करता है आईयूसीएन 1963 से। मतलब रेड डाटा बुक को तैयार ही करता है आईयूसीएन। अब यहां पर डब्ल्यूडब्ल्यूएफ क्या है? WWF world wild life fund इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी, उन्नीस सौ बासठ में हुई थी और उन्नीस सौ तिरसठ से रेड डाटा बुक जारी करता है उन आईयूसीएन, ये भी ध्यान रखिएगा। हिंदी में डब्ल्यूडब्ल्यूएफ को बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म एक बार यूपी टेट में आ चुका है। डब्ल्यूडब्ल्यूएफ स्टैंड फॉर, विकल्प में था वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ, एक विकल्प था वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, तो माना गया था world wild life fund for nature, इसका फुल फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन है, विलुप्त होने वाली जातियों की सूची, सूची कहां पर सूचीबद्ध की जाती है? रेड डाटा बुक में। रेड डाटा बुक कौन जारी करता है? आईयूसीएन। आईयूसीएन की स्थापना कब हुई थी? 1948 में। रेड डाटा बुक आईयूसीएन कब से जारी करता है? उन्नीस से। रेड डाटा बुक कौन जारी करता है? आईयूसीएन। तो रेड डाटा बुक में होता क्या है दोस्तों? रेड डाटा बुक में जो ऐसी प्रजातियों या जानवरों को लिस्टेड किया जाता है जिनको, जिनके जीवन को खतरा है। पांच प्रकार की उसमें कैटेगरी होती है। एक होता है विलुप्त, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं extinct, E X T I N C T, E X T I N C T, extinct. तो इसमें पांच टाइप के होते हैं। तो विलुप्त होने वाली प्रजातियों को सूचीबद्ध किया जाता है। ऐसे पांचों का नाम आएगा, विलुप्त प्राय, विलुप्त या क्या बोलते हैं इंडेंजर्ड स्पीसीज, ऐसे पांचों का आएगा। अगर आपको पांचों नहीं पता है कि रेड डाटा बुक में जो जानवरों को लिस्टेड किया जाता है कितनी कैटेगरी बनाई गई है, पांचों का नाम मैं कमेंट में बतला दूंगा। बढ़ते हैं आज के पहले अगले प्रश्न पर। जैव विविधता में परिवर्तन होता है। परिवर्तन तो प्लेस टू प्लेस होगा ही, लेकिन विकल्प कौन सा सही है इस कथन के संबंध में? तो भूमध्य रेखा की तरफ घटती है? नहीं। समान रहती है पूरी पृथ्वी पर? नहीं। ध्रुवों की तरफ बढ़ती है? नहीं। भूमध्य रेखा की तरफ बढ़ती है, क्योंकि भूमध्य रेखा के आसपास का जो क्षेत्र होता है वही दोस्तों उष्ण कटिबंधी वर्षा वन वाला क्षेत्र होता है। भूमध्य रेखा मीन्स इक्वेटर। अब इक्वेटर क्या है? Equator is line which divide the earth into two equal part, that is northern hemisphere and southern hemisphere, उसे इक्वेटर बोलते हैं, जीरो डिग्री लाइन को। तो भूमध्य रेखा की तरफ जैव विविधता बढ़ती है, या और ये भी कह सकते हैं भूमध्य रेखा के आसपास ही उष्णकटिबंधी वर्षा वन पाए जाते हैं। क्लियर। सर्वाधिक जैव विविधता कहां पाई जाती है भारत में? तो शांत घाटी में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। शांत घाटी कहां है? केरल में है। सुरमा घाटी कहां है? सुरमा घाटी बांग्लादेश में है। फूलों की घाटी कहां है? फूलों की घाटी उत्तराखंड में। यह भी एक क्वेश्चन है, उत्तराखंड के चमोली जिले में है, पमोली जिले में। और शांत घाटी पश्चिमी घाट पर्वतों का हिस्सा है, केरल में स्थित है दोस्तों शांत घाटी, तथा केरल में ही पेरियार राष्ट्रीय उद्यान है। इसे पेरियार टाइगर रिजर्व भी कहा जाता है, क्योंकि उसी राष्ट्रीय उद्यान में पेरियार टाइगर रिजर्व भी बनाया गया है। मैंने राष्ट्रीय उद्यान का अलग वीडियो, टाइगर रिजर्व का अलग वीडियो, प्लेलिस्ट में आप जाएंगे स्टैटिक जी के बाई ई आर मान सिंह आपको मिलेगा, उसमें राष्ट्रीय उद्यान, नेशनल जिसे नेशनल पार्क बोलते हैं, tiger reserve, elephant reserve, biosphere reserve, wild life sanctuary पर अलग अलग वीडियो है एक एक घंटे का, तो उसमें आप जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। एलिफेंट रिजर्व भी है इसमें, केरल के पेरियार राष्ट्रीय उद्यान में टाइगर रिजर्व भी है, एलिफेंट रिजर्व भी है, रिजर्व भी है। इसी राज्य में पेरियार तथा पाम्बा, पेरियार तथा पाम्बा नदियां भी बहती हैं। पेरियार नदी के आसपास के क्षेत्र को पेरियार राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है। तो सर्वाधिक जैव विविधता शांत घाटी में पाई जाती है। ये बात केरल की हो रही थी, इसलिए केरल से संबंधित मैंने बता दिया। रामसर सम्मेलन संबंधित था। रामसर सम्मेलन दोस्तों 2 फरवरी 1971 को हुआ था। किससे संबंधित था? आर्द्र भूमि से। आर्द्र लिखा है, गलत है, उसमें केवल टाइपिंग मिस्टेक है। नम भूमि से संबंधित है। नम भूमियों को बचाने के लिए एक सम्मेलन हुआ था 1971 में ईरान के एक शहर जिसका नाम है रामसर, 2 फरवरी 1971 को, तो वहां पर रामसर कन्वेंशन साइन हुआ था। अब आज का आखिरी प्रश्न दोस्तों, वेटलैंड डे कब मनाया जाता है? वेटलैंड डे मतलब आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? 2 फरवरी को। 2 फरवरी को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 2 फरवरी 1971 को रामसर सम्मेलन, जो कि नम या आर्द्र भूमि से संबंधित था, साइन हुआ था या सम्मेलन हुआ था। 2 फरवरी 1971 को रामसर सम्मेलन नम भूमियों या आर्द्र भूमि के ऊपर हुआ था ईरान के शहर रामसर में। इसीलिए 2 फरवरी को प्रतिवर्ष मनाया जाता है वेटलैंड डे या आर्द्र भूमि दिवस। तो दोस्तों ये रहा हमारा इस सीरीज का बेस्ट 500 क्वेश्चन के सीरीज के 100 क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कोई सुझाव होगा कमेंट में जरूर दीजिएगा, अगर कोई और प्रॉब्लम होगी तब भी आप कमेंट में पूछिएगा, कोशिश करूंगा कि आपकी समस्या का समाधान ज़्यादा से ज़्यादा कर सकूं। Thanks for watching.